Hey guys, welcome to Garam Gossip channel. आज मैं आपको कॉल मी बेबी इस Web Series का Review और hot scenes के टाइमिंग के बारे में बताने वाला हूँ। पहले आते हैं कास्ट के ऊपर, फिर जाएंगे उसके डिटेल्स के ऊपर, उसके बाद हम जाएंगे आपके पसंदीदा टॉपिक पे जो है hot scenes के टाइमिंग के ऊपर। लास्ट में आते हैं उसके Storyline के ऊपर। पहले हम जाएंगे उसके Castline के ऊपर। इस Web Series में Ananya Pandey ने बेला चौधरी और लिसा मिश्रा ने हरलीन बभर का रोल प्ले किया है। अब हम आएंगे उसके डिटेल्स के ऊपर। ये Web Series रिलीज हुई थी 6 सितंबर 2024 पे, जिसके लगभग 8 टोटल एपिसोड पूरे Web Series में आते हैं। अभी इसके करीब एक सीजन है। ये आपको romantic drama thriller style genre में Web Series आती है। अभी तो ये आपको हिंदी इस भाषा में आपको देखने के लिए मिलेगी। अगर आपको देखना है Web Series को तो आपको Amazon Prime Video OTT platform पर देखने के लिए मिलेगी। इसकी IMDb rating है 6/10 में से। हर एक एपिसोड का टाइम 35 से 45 मिनट का है। अब आते हैं आपके पसंदीदा पड़ाव पर, वो है hot scenes के टाइमिंग के ऊपर। पहले आता है एपिसोड 1 में 10 मिनट 5 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट आउटफिट सीन दिखाया गया है। उसके बाद एपिसोड 1 में 17 मिनट 30 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। उसके बाद एपिसोड 1 में 21 मिनट 30 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट अफेक्शन सीन दिखाया गया है। उसके बाद एपिसोड 5 में 38 मिनट 16 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। उसके बाद एपिसोड 6 में 30 मिनट 42 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। उसके बाद एपिसोड 7 में 7 मिनट 51 सेकंड पर Ananya Pandey का एक पैशनेट आउटफिट सीन दिखाया गया है। आखिर में एपिसोड 7 में 25 मिनट 2 सेकंड पर सयानी गुप्ता का एक पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। अब जाते हैं आखिर पड़ाव पर, वो है Web Series की कहानी या Storyline इंग्लिश में।
तो आते हैं इसकी बेसिक Storyline के ऊपर, जहां पर हमें दिखाया जाता है बेला नाम की लड़की के बारे में। ओपनिंग होती है जहाँ पर उसे घर से धक्के मार कर बाहर निकाल दिया जा रहा होता है। स्टोरी आगे बढ़ती है जहाँ पर हमें दिखा जाता है कि पहले से ही वो बहुत अमीर फैमिली में पड़ी बली थी, जहाँ पर उसके फैमिली का बहुत बड़ा बिज़नेस था और उसके भाई को ज़्यादा अटेंशन मिल रहा था तो इस वजह से इसे एक लड़के के लिए ट्रेन किया जाता है जिसका नाम अगस्त्य था। अब उसके लिए उसे सब कुछ, जैसे कि वाइन कैसे पिलाते हैं या पीते हैं खाना चॉपस्टिक्स या अपने फोक के साथ कैसे खाते हैं, ये सब कुछ के लिए उसे ट्रेन कर दिया जाता है। अब बाद में उनका शादी हो जाता है। उससे पहले जब अगस्त्या न्यूयॉर्क में अपने बिज़नेस के स्टडीज़ के लिए मूव होता है, तब उसके साथ बेला भी वहाँ पर उसके साथ चली जाती है। एक टाइम स्पेंड करने के बाद वो उसे शादी के लिए प्रपोज कर देता है और प्रपोज करने के बाद हमें एक अलग सी सिनेरियो दिखा जाता है जहाँ पर उसे बिज़नेस हैंड ओवर किया जाता है। आगे हमें पता चल जाता है कि कैसे उन दोनों की शादी हो जाती है, उसकी लाइफ पूरी की पूरी सेटल हो जाती है और उसी दरमियान वो एक कोर्स करती है जिसका नाम था सोशल नेटवर्किंग या सोशलाइजिंग कंटेंट, जो कैसे हम अपने सोशल मीडिया में ग्रो करें या बढ़ सके। आगे बढ़ते हुए शादी तो आगे बढ़ती है, पर उन दोनों में बहुत ज़्यादा दरार आ जाती है। पैसा उस चीज़ को सेटल नहीं कर सकता, तो इस वजह से वो एक दिन प्रिंस बसीन मतलब उसका ट्रेनर के साथ बेला पकड़ी जाती है अपना हॉलो टाइम स्पेंड करते हुए। और अगस्त्य देखने के बाद पूरी के पूरी मीडिया में ये सब कुछ फैल जाता है कि अगस्त्य बहुत वेल्दी फैमिली से था, तो इस वजह से उसका बहुत ज़्यादा नाम होता है। उसके बारे में बहुत सारे आर्टिकल्स भी छपते हैं। आर्टिकल छपने के बाद उसे अब एक ही ऑप्शन था, उसे घर से बाहर निकल दिया जाता है। अब वो बहुत लोगों को कॉल करती है, पर वो एक लड़का था जो उसका ट्रेनर था प्रिंस, उसके साथ ही चली जाती है। और उसकी एक दोस्त थी सेरा, वो उसके साथ अपना टाइम बिता रही थी, बहुत अच्छे तरीके से उसका सब कुछ चल रहा था। तब वो एक एडवर्टाइजिंग कंपनी में पार्ट लेती है जहाँ पर उसे एक इंटर्न की तरह हायर किया जाता है। वो बहुत अच्छी तरीके से उस चीज़ को हैंडल कर रही थी, एक एक चीज़ को एक एक पॉइंट को वो सब कुछ अपने करियर के लिए दौड़ रही थी, पर उसे जो टिप मिल रही थी वो कहाँ से मिल रही थी वो सब कुछ पता नहीं था। तो इसका बहुत गहरा रिसर्च करती है। एक दिन वो एक लॉन्च में जाती है जहाँ पर एक नया सिम जो वहाँ के एक मिनिस्टर थे वो लॉन्च कर रहे थे। तो वहाँ पर हमें पता चल रहा था कि मुकुल नाम का एक बहुत बड़ा आदमी उस सिम को लॉन्च करके वहाँ पर फ्री सिम बांट रहा था, जहाँ पर फाइव जी काइंड का नेट वो देने वाला था। उस चीज़ को अप्लाई करते हुए लॉन्च होने के बाद वो सिम बहुत बड़ा भौकाल मचा देता है, क्योंकि फ्री सिम, फ्री इंटरनेट, वो भी फाइव जी फ्री में दे रहा है, तो बहुत ज़्यादा इंटेक या बहुत ज़्यादा कंज्यूमर्स बढ़ जाते हैं उस सिम के। स्लोली स्लोली हमें पता चल जाता है कि जो काम सत्यजीत कर रहा था उससे पहले ही इंफॉर्मेशन मिलती थी कि कौन कैसे क्या कर रहे थे। तो ये सब कुछ होने के बाद हमें एक अगला पड़ाव मिल जाता है जहाँ पर हमें समझ आता है कि कैसे पहला उस चीज़ का इन्वेस्टिगेशन करते हैं और उससे एक पॉइंट पर पता चल जाता है जहाँ पर उसके साथ प्रिंस भी था, सेरा भी था, तमन्ना भी थी, जो उसके दोस्त वहाँ पर बन चुके थे। उसे पता चल रहा था कि कोई ना कोई चीज़ ऐसी थी जिससे वो सत्यजीत और मुकुल का एक साथ होना वो प्रूफ कर सकती है। और यहाँ पर सत्यजीत एक शो निकालता है और शो में मुकुल और बेला दोनों को बुलाता है और एक पॉइंट पर हमें पता चला कि कैसे उन दोनों का भी भांडा वो फोड़ देती है, कि कैसे उस सीन में एक ट्रैकर और ये सब कुछ लगा था, जो भी कोई यहाँ पर मैसेज करेगा, कॉल पे बोलेगा, वो सब कुछ रिकॉर्डिंग है, सब कुछ पहले ही मुकुल को पता चल जाती है और, और वो उसको पॉलिटिकल के लिए यूज करने वाला था। और ये सब कुछ सत्यजीत को मालूम था, सत्यजीत उसका साथ दे रहा था। और इस इस भांडे या इस फ्रॉड को सब कुछ क्लियर होने के बाद बेला बहुत ज़्यादा फेमस हो जाती है और वो उसके नए एक बंदा था जो नील, उसके साथ हर बार हर सिचुएशन में खड़ा था, उसके साथ वो आगे बढ़ती है। और लास्ट में हमें दिखा जाता है कि कैसे अगस्त्य भी फिर से शायद से उसे प्रपोज करने के लिए शायद से वापस आ जाता है। Thank you for watching this video. बाकी का जो भी कुछ है हमारा एआई आपको टोटल और डिटेल सब कुछ बता ही देगा।
थैंक्स वीडियो पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं। Same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.